हुआ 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 है लव इंट्रेस्ट है उनके दिल में कैसी फिलिंग्स कैसे एमोशन्स और किस प्रकार के थॉट्स है आपको लेकर हम यह जानेंगे रीडिंग जेनरल है, कलेक्टिव है, हो सकता है कि आपके सिचुवेशन के साथ अक्यूरेटली रेजोनेट करें, हो सकता है सिर्फ कुछ परसंट रेजोनेट करें तो ओपन माइंड़ होकर यह रीडिंग सुनिएगा, जबरदस्ती अपने आपको रीडिंग में फिट इन करने की कोशिश मत कीजिएगा जितना आपके साथ रेजोनेट होता है, उतना ही एक्सेट कीजिए एंड लीड देस्ट, यह रीडिंग सभी जोडियेक साइंस के लिए है हर उम्र के विक्ति के लिए है, टाइमलेस है, आप जब भी इस वीडियो को देख रहे हैं जब भी इस वीडियो तक पहुँचे हैं यह है आपके साथ तभी रेजोनेट करेगा, फिर चाहें आप इस वीडियो तक कितने भी समय बाद क्यों ना पहुंचे नूँ सबसे पहला कार्ड है नाइट अफ सोर्ट का and three of vans okay sun card beautiful sun card आ गया है sun card का आना मतलब everything is positive okay seven of vans okay so we have lot of vans here and three of cups interesting okay viewers तो night of swords three of vans the sun card and seven of vans and three of cups interesting ये जो old वाली डेक है ना tarot डेक ही है मुझे बहुत अच्छी लगती है okay so viewers सबसे पहले में हाँ पर ये देख पा रही हूं situation में कि आपके person के दिल में कहीं ना कहीं आपको लेकर इंतजार है I don't know वो किस टाइप का वेट है किसी opportunity का waste किसी opportunity का वेट हो सकता है यानि कि कि किसी मौके के मिलने का इंतजार कर रहे हैं कि जैसे ही उन्हें कोई chance मिले कोई opportunity मिले तो वो कुछ action ले यह मुझे ऐसा भी लग रहा है हो सकता है यहां chances है कि शायदे आपके तरफ से किसी action का वेट कर रहे हैं या फिर अपनी situation के favor में होने का इंतजार कर रहे हैं हो सकता है कि इनकी जो current situation है वो इतनी favorable नहीं है यह जो इनके planets हैं इनकी जो planetary possessions हैं इस situation इनके favor में हो जाएगी या फिर इस चीज का भी इंतजार कर रहे हैं कि कब उन्हें वो chance मिलेगा जब वो कोई action या कोई decision ले पाएंगे आपके लिए या कहीं न कहीं यह भी है कि यह किसी type के union का वेट कर रहे हैं या उन्हें कहीं न कहीं इस बात का इंतजार है कि आप दो सम्हाओ तो एक हो ही जाएगे हैं कैसे ना कैसे तो आप दोनों वापस एक हो जाएगे इस बात का इनको विश्वास है और इसी लिए इंतजार भी कर रहे हैं तो ऐसा नहीं है कि बहुत negative फील कर रहे हैं ऐसा नहीं है यहां ऐसा लग रहा है कि काफी इनको अपना future bright नजर यह जानते हैं कि current situation इनके favor में चाहें ना हो currently चीजें इनको favor ना कर रही हो लेकिन फिर भी ऐसा लगता है कि यह जो इनसान है यह positive बहुत जाता है positive है optimistic है visionary है यानि आगे के बारे में अच्छा सोच रहे हैं इनके दिल में भविश्य को लेकर काफी विश्वास है कि भविश लुणे के बहुत्ष हो जाइगे और अप दोनों ही यहाई relationship में आप दोनों ही भुछ खुश होंगे तो उनको ऐसा लगता है यह बहुत भुश्वास भी है और इस ही विश्वास की वजगे से कहीं ना कहीं यह इंतजार कर रहे हैं क्योंकि जो इ Austria दिल में निकल कर आया है, इनके दिल में किस टाइप की एमोशन से हैं, किस टाइप की फीलिंग से हैं, वो वेटिं निकल कर आया है, कि पेशन्स रख रहा है कोई जैसे, कोई जैसे पेशन्स रख रहा है किसी बात के लिए बहुत दिनों से, कोई जैसे इंतजार कर रहा है किस किसी चीज़ के होने का और कहीं न कहीं कॉंपेशन कर रहे हैं, यहां पर एक वाण की कमी है, अगर वह और होता, तो यह फोर ऑफ वाण्स होता और यह यूनियन होता, कि union हो जाएगा या एक साथ आप लोग हो जाएगे लेकिन कहीं न कहीं है एक van की कमी है four of vans होने में एक van की कमी है और कहीं न कहीं three vans की वज़े से ही इंसान अकेला यहाँ पर खड़ा हुआ है और fourth van की complete होने का wait कर रहा है again there is waiting तो मुझे लगता है कि union का भी इंतजार कर रहे है शायद आप लोगों को अलग हुए या आप लोगों की बात नहीं हुए उस चीज को बहुत दिन बीट गए है बहुत समय बीटता जा रहा है और उनको ऐसा लगता जा रहा है कि हमारा union कब होगा patience भी रखे हुए है लेकिन इंतजार में है कि कब होगा आखिर कब वो chance मुझे मिलेगा या आप कोई action लोगे viewers आप अपनी तरफ से कुछ ऐसा gesture करोगे या कोई ऐसा action लोगे जिस वज़े से union की at least शुरुवात होगी या फिर उनकी situation का इतनी favorable होगी कि वो freely कुछ कर पाएंगे तो एक इंतजार तो यहां देख रहा है viewers चीजों के होने का union का आपकी उनकी life में आने का एक right chance मिलने का एक सही opportunity मिलने का ओके सही वक्त आने का ऐसे सब चीजों का ऐसा लग रहा है इन्हें इंतजार है आने वाले future के लिए कितना भी faith है इंको कितना भी confidence है चाहें लेकिन currently ऐसा लगता है somewhere incomplete भी feel करते हैं इनकी life जैसी भी चल रही है बहुत बुरी नहीं चल रही है लेकिन उस life में कहीं नहीं एक x-factor जैसे कहते हैं एक interest की कमी है नहीं कि उनकी life नहीं बहुत ही colorless, boring, plain और और क्या-क्या बोल सकते हैं उनकी life बहुत ही जादा dull हो चुकी है और उनको ऐसा लग रहा है कि उस life में उनकी इस जिंदगी में कहीं आपके होने की कमी है आपकी absence की वज़े से viewers कहीं न कहीं इनको बहुत incomplete लगता है ऐसा लगता है सब कुछ है लेकिन कुछ तो कमी है सब कुछ है लेकिन फिर भी कुछ तो ऐसा लग रहा है जो missing है तो viewers वो आपकी presence को इस तरह ही miss करते हैं इस तरह ही उन्हें आपकी कमी खल रही है कि ये इनसान सब कुछ होने के बाद friends, family and other things also सब कुछ होने के बाद भी ऐसा feel करते हैं कि कुछ तो कमी है there is something missing कुछ ऐसा है जो होना चाहिए था पर है नहीं तो कहीं न कहीं वो कमी आपकी है जो इनको चुब रही है खल रही है और जिस वज़े से ये ऐसा feel कर रहे है कि जैसे इनकी life सही track पर चलने के बाद भी incomplete है मैंने सब सही चीज़े कर रहा हूं करती हूं पूरे दिन में सब कुछ ठीक से करता हूं करती हूं लेकिन फिर भी एक अधूरापन सा मुझे क्यों लगता है तो वो अधूरापन बाहर से नहीं अंदर से उन्हें महसूस हो रहा है कोई और इन है अधूरा ये incomplete feel नहीं करवा रहा है ये सच में कोई ऐसा समान ये कोई ऐसी बात नहीं है जो उनकी life में missing है वो सिर्फ आपकी presence है जिसको वो miss कर रहे हैं साथी साथ भविष्य को लेकर इनके अंदर बहुत उमीदें हैं इनको लगता है there is a happy future उनको लगता है कि भविष्य में आगे जाकर आप लोग बहुत enjoy करने वाले हैं एक bright future होगा एक bright future होगा happy life होगी okay you will be together आप दुरों साथ में होगी आप लोग enjoy करेंगे अपनी life को celebrate करेंगे हो सकता है आगे जाकर कुछ serious और कुछ official भी आप लोगों की बीच होगा तो वो ऐसे ऐसे या तो ऐसा कह सकते हैं कि वो ऐसा visualize कर रहे हैं या ऐसा faith रख रहे हैं यह ऐसी बात मान के चल रहे हैं ऐसा believe है उनका ऐसा होगा यह they believe that तो कहीं न कहीं उनको लगता है कि वह विश्य में celebrations है खुशिया है खुशिया है आपके साथ और एक happy bright satisfactory future है तो यह उनका faith है viewers कहीं न कहीं मुझे ऐसा लगता है currently यह चीजे हैं कि वो यह भी सोचते हैं यह बात हो सकती है इसके chances हो सकते हैं कि इनके दिल में यह बात है कि viewers आप थोड़े से defensive हो I mean कि आप ना इनको पसंत करते हो चाहते तो हो लेकिन कहीं न कहीं थोड़ी सी sense of security feel नहीं होती है आप मतलब वो सेक्योर फिल नहीं कर पा रहे हो अतना जादा आपको trust करने में डर लग रहा है आगे बढ़ने में डर लग रहा है इनकी तरफ step लेने में डर लग रहा है इनकी बात का विश्वास करने में डर अपना डर लग रहा है कि आप ऐसा नहीं हो कि आप करते चले जाए और वो व्यर्थ हो जाए सब तो कहीं न कहीं विवर्स आपना बहुत मैं कहोंगी कि sense of security नहीं है या कह सकते हैं कि बहुत doubtful हो रहे हैं बहुत सारी बातों को लेकर जिस वजह से जिस वजह से हो सकता है yes you are defensive आपने अपना डिफेंस मेकानिजम अक्टिवेट कर लिया है कि मैं एक लिमिट तक इस इंसान के लिए कुछ करूंगा या करूंगी या एक लिमिट तक इनको अपना प्यार दिखाऊंगा या दिखाऊंगी और वो लिमिट आपने या वो लिमि जो आपके person sense कर रहे है क्योंकि energetically जब दो लोग एक दूसरे के बारे में इतना सुचते हैं तो energetic cords जो होते हैं वो connect हो जाते हैं तो उनका energetic cord आपके साथ connected है कही ना कहीं आप लोग दिन में कई बार एक दूसरे के thoughts exchange करते होंगे एक दूसरे के thoughts and vibes exchange करते होंगे तो उन तक आप कहीं ना कहीं शायद कुछ ठीक नहीं है या पसिट है या जो भी है लेकिन वीवर्स उनको यह पता चल रहा है आपके person को कि आपके तरफ से एक resistance है चाहें वह आपने मूँ से बोल के नहीं बताई है resistance लेकिन वह यह resistance फील कर सकते हैं लेकिन फीलिट के कुछ तो है जिस फर्स्ट स्टेप ने लेना चाहता तो वह यह चीज सेंस कर सकते हैं मैं यह नहीं कह रहे हैं यहां पर ego clashes है किसी को ego problem है यहां पर डर है risk लेने में यहां पर डर है फर्स्ट स्टेप लेने में यहां पर डर है ट्रस्ट करने में डर है आगे बढ़ने में क्यू कि वह वो सि पीछे भी हटते हैं दिल आपका आगे बढ़ना तो चाहता है लेकिन आप सोचते ही कि मुझे सब कुछ देखना चाहिए सब कुछ सोचना चाहिए सिर्फ दिल की सुन के चलूंगा या चलूंगी तो तो पक्का एक दिन मेरा नुकसान होगा या फिर पका एक दिन मुझे यह जानते हैं इस बात को कि आप डिफैंसिव और अगर तो पॉपन है काफी काफी कमफटिबल हैं काफी ओपन और वेलकमिंग हैं और दिफैंसिव नहीं है तो हो सकता है फ्जिए फ्योंकि यह इनसान कोई सा इनका एक्सपिरेंस आपके साथ एको ऐस फिय आप लोगों के बीच पास्ट में जिसके बेसिस पर जज कर रहे हैं कि आप डिफेंसे हो अब आप उनको अपनी लाइफ में एजीली अलाओ नहीं करोगे फिर हो सकता है कि यह अज्यूम कर रहे हैं कि कुछ ऐसा हुआ था या कुछ इस वज़े से आप हर्ट हुए होंगे या कुछ ऐसा सोच लुष रहे होंगे जिस वज़े से आप इनको अपनी लाइफ में दोभारा अलाओ नहीं करोगे तो उनका मालना हो सकता है कि इसलिए आप डिफेंजर हैं हुआ। शोमरेवर्स इनकी life इनको लगता हैक एक celebration है एक आभन जर्नी हैएग एक enjoyment है when you are with them अगर आप उनके साथ है तो her चीज में खुशी लगते हैं और उनकोई अठीजी अपके साथ लगती है इनके दिल में इो साफ-साफ करें आपनी अपना लाइफ में हर ताहो की happiness को सटेस्फाक्शन को, इमोशनल फुल्फिल्मेंट को आपके साथ जोड के देखते हैं, आपके साथ रिलेट करते हैं अपनी खुशियों को कि मैं खुश हूँ जब ये इनसान मेरी लाइफ में है, मेरी सारे काम बन जाते हैं, मेरी लाइफ में ग्रोथ होती है, मेरी लाइफ कि कुछेले लिए भागि की बात है क्या है करह सकते है कि івका लगी होना है न व आपको अपने लिए बहुत लगी भी मानते हैं धीयरे धीयर मानने लगे यज को अप्ले से मांते हैं यह नहीं पता मुझे अपर आप से क्लिक यूट है यह उनके दिल में चल के जह रहा है ये सी आप से बात करना चाहते हैं आपके पास आना चाहते हैं और बहुत फास्ट और क्विक एनरजी में ऐसा नहीं है कि बहुत जल्दी से आपके पास आना चाहते हैं या फिर जल्दी से आप से कुछ कहना चाहते हैं, कुछ कम्यूनिकेट करना चाहते हैं तो आप expect कर सकते हैं कि ये इनसान सदनली आपको कोई message भेचेंगे या सदनली आप से कोई बात कहेंगे, आप से कहीं मिल जाएंगे क्योंकि ये इसा लगता है, फुल स्पीड में ये इनसान आपके तरफ मुव कर रहे हैं तो हो सकता है काफी सारे लोगों के लिए कि आपको इनकी तरफ से कोई ऐसा message, कोई ऐसा कुछ ऐसा hint या कुछ तो ऐसा gesture देखने को मिलेगा जिसकी वज़े से आपको लगेगा कि इस person को अचानक क्या हुआ जिसकी वज़े से आपको लग सकता है कि अचानक ये person ऐसे कैसे कर रहे हैं अचानक अनब्लॉक कैसे कर रहे हैं अचानक मुझे romantic post कैसे share कर रहे हैं या अचानक मुझे message कैसे कर दिया या मुझे कॉल कैसे किया तो कहीं न कहीं कुछ ऐसा unexpected और sudden कुछ कर सकते हैं क्योंकि मुझे लग रहा है कि जब इनसान जादा miss करता है जादा याद करता है तो कभी-कभी उस emotional intensity में message कर बैठता है या phone कर बैठता है फिर चाहें बाद में सोचे कि मुझे अभी नहीं करना था यह सही सब्सक्राइब नहीं था इस वक्त में कॉल करा तो गड़बड हो गए यह सही ताम नहीं है चाहें बाद में सोचे कैसा नहीं करना था वैसा नहीं करना था लेकिन emotional होके जादा ऐसा कर सकते हैं चांसेज हैं सभी के लिए नहीं के रही हूँ लेकिन कुछ लोगों के लिए के रहे हूँ कि आपको इनकी तरफ से एक sudden unexpected message call यह कोई gesture देखने को मिल सकता है देखे यह reading सभी zodiac science के लिए है फिर भी मैं कहूंगी prominent sign है यहाँ पे fire, water and air कुछ important dates है जो कि है 3, 13, 23, 3 यहाँ पर important भी है तो 3, 3 एंजन लंबर आप एक बार सर्च कीजेगा और जो message आपको मिलता है जो guidance आपको मिलती है वो receive कीजेगा 3, 13, 23, 6, 16, 26, 7, 17, 27 यहाँ इंपोर्टन डेट हो सकते हैं okay so this was the reading viewers चलिए मिलते है अगली reading में तब तक के लिए bye-bye family take care